रोजाना नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
भयातिनं भयातिनं कयातिनं भूतिनि शरातिनं परातिनं पिशाचिनं भूतिनि भयातिनं भयातिनं कयातिनं भूतिनि शरातिनं परातिनं पिशाचिनं भूतिनि।
बहुत बड़ी रुकावट है वो, बहुत बड़ी बाधा है वो। इस मंत्र ताले से उसे उसके कमरे में बांध कर रखना होगा। हर सात साल में उस हवेली में कोई न कोई बहुत बड़ी विपत्ति आएगी। तुझे सतर्क रहना होगा। यदि ये ताला खुल गया तो अनर्थ हो जाएगा। तुझे सावधान रहना होगा।
अरे सुनो रणवीर, सुकेश को देखा?
पापा अभी तो यही थे, डेकोरेशन वाले को डांट रहे थे।
कमाल है।
फूफा जी केटरर को डांटो, अभी उधर निकले।
अच्छा,
अरे चांदी का नारियल किधर रखा है? पंडित जी मांग रहे हैं।
अरे चांदी का नारियल भी सुकेश ने रखा है, और वो लड़के वाले का जो मिलने का लिस्ट है ना, वो भी सुकेश के पास है। कहाँ है सुकेश?
मुझे क्या पता?
बड़े पापा, पापा तो उधर है।
माँ, आज भी गुस्सा हो? आज तुम्हारी फेवरेट पोती नैना की शादी है, आज तो मान जाओ। भैया,
छोटा भाई होते हुए भी तुमने एक मुखिया की तरह इस घर को संभाला है। आज सिर्फ तुम्हारी वजह से मेरी बेटी नैना की शादी एक बहुत ही संभ्रांत और अच्छे परिवार में हो रही है।
भैया।
भैया आज तो ये सब छोड़ दो।
अरे पंडित जी ने एकदम सही बोला था, आज का दिन बहुत लकी होगा। I am on fire. Sky exchange पर धमाका कर रहा हूँ, धमाका।
आप जब तक ये गेम में धमाका कर रहे हो ना तब तक तो ठीक है, लेकिन किसी आई कैंडी के ऊपर धमाका मत कर देना।
आइए भाभी, नैना रेडी है ना? समीर के घर से बारात निकल चुकी है।
अरे आप चिंता मत करो, मैं पूछ लेती हूँ। नैना,
Naina, I love you. I love you, Naina.
नैना वहां नहीं, नैना यहाँ है Sumit Bansal.
Naina,
What disgusting.
Naina, रुको तो सही Naina. You know that I love you. Please मेरी बात सुनो, प्लीज।
ये कमीना तेरे लायक था ही नहीं कभी।
नैना, इसकी बात छोड़ दो।
शादी में आया ना, खाना खा के जाइयो, समझ में आया? तेरा एक्स बॉयफ्रेंड कब पीछा छोड़ेगा?
पागल है क्या?
ये समीर एक नंबर का लूजर है, मेरी हैप्पीनेस के ले लेगा। चल अभी भी वक्त है, मेरी बाइक रेडी है, भाग चलते हैं।
तू ना बकवास कर ले, ऐसा ही चलता रहा फिर से तेरी झाड़ फूक करानी पड़ेगी।
या तो पैदा होते मैं मर जाती या तो आप लोग।
लो जी, हमारी किस्मत खुल गई, बारात आ गई।
कल स्काई एक्सचेंज पर बहुत मजा आया। शादी का मुहूर्त मेरे लिए बहुत ही लकी रहा।
या घर का गुड लक चार्म एक्सचेंज हो गया है और आप लोग इतने हैप्पी हो। मुझे नहीं खाना। I really miss Naina.
बेटियों की विदाई क्या होती है वो आज पता चला।
आप बेफिक्र रहिए भाभी, अच्छा घराना है और समीर एक अच्छा लड़का है, हमारी बेटी को पलकों पे रखेगा।
पापा ऐसे कौन बोलता है पलकों में रखेंगे एंड ऑल।
गई बुआ आ गई, बुआ आ गई, बुआ आ गई, बुआ आ गई।
नैना क्या हुआ है, बोलेगी कुछ?
तू अकेले आई है या समीर जी को पता है तुम्हारे यहाँ आने का?
एक ही रात में लड़की घर वापस आ गई है, आसपास कितनी बदनामी होगी हमारी।
नैना तू बताती क्यों नहीं कि क्या हुआ है?
मम्मी, धोखा हुआ है हमारे साथ, इस्तेमाल किया हुआ माल दिया हमको सालों ने।
नैना से पूछिए या अपने घर के लोगों से पूछिए, आपके घर के अंदर ही कोई है जिसके साथ सोई है।
नैना बताओ कौन है वो कमीना?
नैना वो सुमित था ना, उस
ये समीर क्या बोल रहा है? बोल नैना।
कौन है वो? किसके साथ किया तुमने ये घटिया काम?
समीर ने फोन पे बताया कि हमारे ही घर के किसी मर्द ने ये घिनौना काम किया है, समझा?
अगर घर में से किसी आदमी ने ये काम किया है तो आप में से कोई होगा ना? बोल, तूने कुछ किया है? बेशरम!
आंटी ये क्या कर रही है आप?
भाभी, ये क्या घटिया बात कर रही हैं आप? मेरे भांजे ने कुछ नहीं किया है।
अगर इसने नहीं किया तो फिर किसने किया? तुम में से ही किसी एक ने मेरी बेटी की जिंदगी बर्बाद की ना।
इतनी घटिया और घिनौनी बात कैसे कर दी आपने?
तूने मुझ पे हाथ उठाया, अपने बड़े भाई पे हाथ उठाया, हाँ? छोड़ूंगा नहीं तुझे।
अब बस हो गया, इतना घटिया इल्जाम लगाया मेरे परिवार पर। मैं और मेरा परिवार अब यहाँ पे आपके साथ नहीं रह सकता। मुझे आज के आज बंटवारा चाहिए।
अगर यही तेरी इच्छा है तो कर देते हैं इस घर का बंटवारा, इस हवेली का बंटवारा, अभी के अभी।
सुकेश, मुझे रसोई घर में और घर के बीचों बीच कल ही दीवार चाहिए। अब हम साथ नहीं रह सकते।
मेरे घर का बंटवारा, मेरी हवेली का बंटवारा नहीं होगा, ना आज, ना कल और ना ही भविष्य में। खबरदार! अगर किसी ने मेरी हवेली और मेरे परिवार को बांटने की कोशिश भी की तो तुझे क्या लगा तेरी काली करतूतों के बारे में मुझे पता ही नहीं चलेगा? तू अपने काले जादू से मेरी हवेली को बर्बाद करना चाहती है? हुँ? अरे सबसे बड़ी गंध तो तू है इस परिवार में। तू पैसे कहाँ छुपा के रखती है मुझे सब पता है।
सुकेश, तू बांटेगा मेरी हवेली को,
मेरे परिवार को?
माँ,
मत ले अपनी गंदी जुबान से माँ का नाम। तेरी काली करतूतों की वजह से मैं आज तक मरने के बाद भी मुक्त नहीं हो पाई।
सुकू,
चल।
सुकू,
सतर्क रहो, जो अब तक नहीं हुआ वो अब जरूर होगा। घोर अमंगल होगा।
सुकेश, सुकेश, सुकेश का रीमा, सुकेश के कमरे में जा। रीमा, फोन दो मेरा, चश्मा, चश्मा, सुकेश के पास जाना है।
कल रात तो आप कुछ और ही कह रहे थे।
कल रात? अरे क्या कल रात की बात कर रही हो तुम? कल रात जो गुस्से में बात कही ना उसका कोई मतलब नहीं है। भाई हो मेरा, जो भी हम लोगों के डिफरेंस है ना, हम बैठ करके सॉल्व कर लेंगे।
कल रात को सुकेश ने।
क्या कल रात कल रात की रट लगाई हुई हो? अरे समीर के घर जाना है, गलतफहमियां दूर करनी है। चलो आओ तुम मेरे साथ आओ। सुकेश, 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 सुकेश।
दरिंदगी का ऐसा खेल हुआ जिस खेल ने आधे घर को निगल लिया। सात लोगों का पूरा परिवार रातों रात हो गया खत्म। क्या यह आत्महत्या है या कुछ और? इस केस की तफ्तीश कर रहे हैं मेरठ के सबसे काबिल और गुनहगारों के लिए दहशत के रूप में जाने जाने वाले इंस्पेक्टर अनिल शास्त्री। मेरठ के राजाजीपुरम के सात साड़ी सेंटर के मालिक सुकेश गुप्ता के हवेली पर खेली गई खून की होली। सुकेश गुप्ता का सात लोगों का परिवार एक साथ इस दुनिया को कर गया अलविदा।
दरिंदगी का ऐसा खेल हुआ जिस खेल ने आधे घर को निगल लिया। सात लोगों का पूरा परिवार रातों रात हो गया खत्म।
सर ये पूरा का पूरा काला जादू का कांड है।
ये कोई काला जादू नहीं है पाठक, खून है। तुम्हें क्या लगता है कि एक ही फैमिली के सात लोग अपना अंगूठा काट के शहीद होने की तैयारी में थे? तो सुकेश जी ने नैना जी की शादी तय की थी, शादी टूट गई, जिसकी वजह से सुकेश जी ने यानी कि आपके भाई ने गिल्ट में आकर,
सुसाइड कर लिया।
क्या बात है मैडम, आप तो हम पुलिस वालों से ज्यादा श्योर लगते हैं। मुकेश जी, मुझे लगता है कि ये मर्डर है।
मर्डर? क्या कह रहे हैं?
हाँ, तभी तो सारी चीजें प्लान्ड की हुई लग रही हैं। सात लोग, सात मार्बल, सात रुद्राक्ष, सात कटोरे, सात तारीख।
क्या?
बस मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग मेरा साथ दें ताकि ये सात का आंकड़ा मैं तोड़ पाऊं। और एक फोन मिसिंग है, वो फोन अगर आप में से किसी को मिले तो प्लीज फोन कर दीजिएगा।
ठीक।
सर, सुकेश गुप्ता के पेरेंट्स की डेथ भी रहस्यमय तरीके से हुई थी। कोल्ड केस है, लिखा है उनकी संदिग्ध परिस्थितियों में मृत्यु हुई थी और अपराध का सबूत ना मिलने की वजह से फाइल्स क्लोज कर दी गई थी।
पाठक, इस फैमिली में मौतों की पुरानी हिस्ट्री लगती है। इंटरेस्टिंग। नैना के ससुराल वालों ने नैना को वापस इसलिए भेज दिया क्योंकि उसका किसी के साथ संबंध था। ऐसे घर के लोग अपनी लड़कियों को कभी भी अकेला नहीं छोड़ते हैं। पाठक, हो ना हो ये कोई घर का ही सदस्य है या आसपास का है, या फिर इन सातों में से एक। और ये जो लड़की है झूठ बोल रही है पाठक।
चौबीस घंटे के बाद भी पुलिस इस हत्या या आत्महत्या की गुत्थी को सुलझा नहीं पाई है। रहस्य अब और गहरा होता जा रहा है। आखिर क्या हुआ था सात मार्च की रात को? क्या इस पुलिस प्रशासन के रहते मेरठ वाकई चैन की नींद सो सकता है? आखिर क्या है इन मौतों का रहस्य? कोई मास मर्डर या कोई सामूहिक आत्महत्या? पुलिस को कुछ सुराग तो मिला है, लेकिन क्या वो पुलिस ही जाने।
घर में चीजों को सेटल करके रखना चाहिए, रौनक आती है। ये फोन आपके घर के बाहर मिला मुझे, आपके किसी फैमिली मेंबर ने फेंका होगा। अगर आप में से कोई उसका पासवर्ड बता देगा तो मुझे इन्वेस्टिगेशन करने में आसानी होगी। वो फोटो देना। इस मूर्ति के बारे में कोई जानता है?
इंस्पेक्टर, आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो कि क्राइम थ्रिलर की नॉवेल लिख रहे हो? अरे हमारी फैमिली में सात मेंबर्स की डेथ हो गई है और आप हम पर ही शक कर रहे हो।
मिस्टर साहिल, आप मैं अभी आपसे सिर्फ मूर्ति के बारे में पूछ रहा हूं, लेकिन अगर नेक्स्ट टाइम अगर आपने मेरे काम में उंगली करने की कोशिश भी की तो आप कब सस्पेक्ट से कल्प्रिट बन जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो चेहरे पे स्माइल रखिए, गुस्सा नहीं। अरे पाठक जी।
जी सर।
आपको क्या लगता है ये केस कैसा है, सीधा या टेढ़ा?
टेढ़ा।
तुम तो सीधे खड़े हो।
मेरे भाई को किसने मारा, उसके परिवार को किसने मारा, मुझे कुछ पता नहीं। हमारे इतने सालों की इज्जत की धज्जियां उड़ गई। पुलिस को जब मन करता है वो घर के अंदर घुस आती है। हमारे घर की छोटी छोटी बातें बाहर जा रही हैं।
जो हुआ सो हो गया, लेकिन खतरा अभी टला नहीं है। सभी को संभल के रहना है।
माँ, पापा फिर से दादी की आवाज में बात कर रहे हैं।
सबके सब मुंह बंद रखना, घर की बात घर से बाहर नहीं जानी चाहिए। सतर्क रहना।
मुकेश, पानी लेकर आओ। मुकेश।
अरे सर, समीर की पूरी कुंडली तो यहाँ है।
पाठक जी, लगता है दूल्हे का काफी पुराना रिश्ता है, स्वागत करिए उसका।
सर, बारात निकालनी है।
क्यों बे नित्यानंदन, दो हज़ार तेईस में खुद वर्जिन नहीं है और तुझे बीवी चाहिए सिलबंद। तेरे तो हड्डियों के भी सिल टूटेंगे आज।
नहीं नहीं नहीं, प्लीज प्लीज, मैं, मैंने कुछ नहीं किया है।
सीधा बैठ।
एक नई नवेली दुल्हन को एक रात में पुराना करके मादर तेरी तो पूरी नस्ल ही खत्म कर दूंगा।
Sir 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 sir, sir मैं, मैं बताता हूँ ना सर, सब बताता हूँ सर। सुकेश अंकल और मैं बिजनेस पार्टनर थे और
बट अंकल, इस काम के लिए शादी?
मैं कौन सा तुम्हें जिंदगी भर के लिए शादी करने के लिए कह रहा हूँ। It's a fake marriage. बस पहली रात की क्रिया करके उसे वापस भेज देना। शायद तुम जानते नहीं हो कि नैना के ऊपर किस्मत की विशेष कृपा है। इसके बाद तुम माला माल हो जाओगे। ये सब मैं तुम्हारे लिए तो कर रहा हूँ। इसके लिए तुम्हें बस मेरे लिए एक काम करना है।
आ, वो क्या अंकल?
वो ये है कि अपने पापा को बोलकर पार्टनरशिप की एक एग्रीमेंट साइन करवानी।
तुझे क्या लगता है हमारे माथे पे टिया लिखा है? सर कुछ भी कहानी बना रहे हैं।
नहीं ना सर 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 मैं कहानी क्यों बनाऊंगा सर? तांत्रिक संकटा ने भी तो सुकेश अंकल की बात को कंफर्म किया था।
ये सुकेश अंकल को तू कब से जानता है?
मैं उनसे पहली बार सात साल पहले मिला था, जब पापा ने उनके लिए पच्चीस लाख रुपए भेजे थे, जब साहिल हनी ट्रैप में फंसा था। Sir, he was obsessed with women और उसकी इन्हीं हरकतों की वजह से।
क्या है ये?
उससे पूछिए ना फूफा जी, we are just friends, हमारे बीच में कुछ नहीं है।
पच्चीस लाख रुपए मांग रही है तुम्हारी ये सो कॉल्ड जस्ट फ्रेंड। है तुम्हारे बाप के पास?
Stop it please. ये ड्रामा ना तुम दोनों मेरे सामने मत करो, okay? I don't like violence. हर महीना सात तारीख को पच्चीस लाख रेडी रखना, मैं लेने आ जाऊंगी।
और ये हर बार के झंझट से बचने के लिए साहिल की शादी उसी लड़की नम्रता से करवा दी।
उसके बाद धीरे धीरे पापा और सुकेश अंकल की फ्रेंडशिप हो गई और वो उनकी एडवाइस पे ही काम करने लगे।
उनकी मतलब किनकी?
तांत्रिक संकटा, उनके कंसल्टेशन पर ही हम लोग सब काम करने लगे।
सर, दुल्हन आ गई है।
उस फोन से कुछ वीडियोस डिलीट हुए थे, वो मैंने ही किए थे।
नैना जी, पाठक जी, जी हाँ कहिए।
सात साल पहले दादाजी की डेथ के बाद सुकेश चाचा ने साहिल की शादी नम्रता से करा दी। सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हुआ। उसके बाद हमारी पूरी फैमिली कर्ज में डूब गई। We were struggling. और फिर उस मनहूस रात पता नहीं क्या हो गया था मुझे, न जाने इन लोगों ने क्या खिलाया था मुझे, होश में नहीं थी मैं। चाचा जी ये क्या कर रहे हैं आप? ये गलत, this is wrong. मैं सबको बता दूंगी,
जा, जिसको बताना है बता दे।
मैं सबको बता दूंगी। उसके बाद मैं चाची के पास गई। चाचा ने मुझे यूज किया है।
जो हुआ उसे भूल जा और इस बात को बस अपने तक ही रख।
नहीं, आप लोगों ने जो किया मैं सब पापा को बता दूंगी, मैं सब बता दूंगी।
क्या बताएगी तू किसी को? हाँ, क्या बताएगी? कौन मानेगा तेरी बात? लेकिन अगर मैंने ये वीडियो दिखा दी ना सबको, तो सबको यही लगेगा कि तूने मेरे पति को फंसाया है। तो चुपचाप वही कर जो तेरे चाचा कह रहे हैं।
सुकेश जी ने अनीता जी को इन्वॉल्व क्यों किया?
उसके कहने पर,
उसके मतलब किसके कहने?
तांत्रिक संकट आके।
पाठक जी, वो तांत्रिक संकटा को ना इज्जत के साथ यहां पर लेकर आई है।
जी सर।
भयातिनं भयातिनं कयातिनं भूतिनि शरातिनं परातिनं पिशाचिनं भूतिनि भयातिनं भयातिनं कयातिनं भूतिनि शरातिनं परातिनं पिशाचिनं।
लालची लालची था वह सुकेश, अमीर बनना चाहता था। ऐसे में मैंने उसे कहा कि एक कुंवारी कन्या के साथ क्रिया करके उसे संभोग करना होगा, और कुंवारी कन्या ऐसी जो सात भाग्यशाली के बराबर शुभ हो। और सुकेश के परिवार में एक ऐसी ही लड़की थी, नैना।
लेकिन नैना जी, उस रात ऐसा क्या हुआ कि?
रात मेरे घर वापस आने की वजह से घर में झगड़ा हुआ था। सुकेश चाचा और चाची ने जो मेरे साथ किया, शायद उस गिल्ट में आके उन लोगों ने सुसाइड कर लिया।
ना ये आत्महत्या है ना ये हत्या, ये कालजयी कनक क्रिया है और इस क्रिया को कोई स्वयं नहीं कर सकता। इसे करने के लिए अनुभवी गुरु की आवश्यकता होती है, और ऐसा गुरु जो ये पहले कर चुका हो, ताकि वो सही राह दिखा सके।
ऐ, ऐसे गुरु तो आप ही हैं ना, आपने कराया ये सब,
ना, हमने सुकेश को इस क्रिया की कोई राह नहीं दिखाई।
तो फिर किसने उन्हें ये क्रिया करने की राह दिखाई?
इसके लिए तुम्हें भूत का दर्शन क्रिया करनी होगी। जब तक कुछ दोगे नहीं तब तक तुम पाओगे कैसे?
नैना जी, आपने सुकेश के बारे में तो सब कुछ बता दिया, पर उसी घर में सिद्धार्थ, रणबीर, साहिल, उनके बारे में कुछ नहीं बताया। उनका आपके साथ क्या व्यवहार था?
रुको साहिल, क्या देख रहे थे तुम? मुझे अच्छे से पता है तुम क्या देख रहे थे।
क्या हुआ नैना?
मम्मा, मैं रूम में कपड़े बदल रही थी और ये झांक रहा था।
आज के बाद नैना के रूम के आसपास भी मत दिखना, निकलो यहाँ से।
नैना, तुम रूम में कपड़े चेंज मत किया करो, आज के बाद बाथरूम में करना।
अच्छा नैना जी, संकटा का सुकेश जी पे प्रभाव था, क्या मुकेश जी इस बारे में कुछ जानते थे?
नहीं, पापा शायद इस बारे में कुछ नहीं जानते थे, बल्कि पापा और पूरी फैमिली तो सुकेश चाचा को ही घर का हेड मानते थे।
नैना जी ये आपका फोन, अभी आप जा सकते हैं। पाठक जी पागल हो गए आप, आप भी इस पाखंडी के चक्कर में पड़ गए।
नहीं सर, बाबा असली खिलाड़ी का नाम बताने ही वाले थे। कातिल के नाम का पहला अक्षर स से शुरू होता है।
सा से पाठक, सा से तो संकटा भी होता है। खूनी यही है क्या बाबा जी? हैं?
सुकेश गुप्ता और उसके परिवार के रहस्यमयी केस में आया नया सनसनीखेज खुलासा। इसके तार जुड़ रहे हैं तांत्रिक संकटा से। गौर से देखिए लाल कपड़े में काले नरपिशाच को। आखिर इसकी गिरफ्तारी का क्या मतलब है? क्या सुकेश गुप्ता और उसके परिवार का कोल्ड ब्लडेड मर्डर हुआ था? क्या इस हत्याकांड के पीछे तांत्रिक संकटा का हाथ है? और अगर है तो क्यों ली उन्होंने सात लोगों की जान? क्यों उजाड़ दिया एक हंसता खेलता परिवार?
तो कहिए बाबा जी।
सात साल पहले सुकेश गुप्ता मुझसे मिलने आया था। बिल्कुल टूट चुका था। एक तरफ जहां उसको व्यापार में घाटा हो रहा था, वहीं दूसरी तरफ उसके परिवार में अंतरकलह और मनमुटाव बढ़ता जा रहा था। और उसका बड़ा भाई मुकेश गुप्ता इतना बड़ा आदर्शवादी कि वो व्यापार को न संभाल पा रहा था न बढ़ा पा रहा था। उसके व्यापारिक घाटे से उबरने के लिए मैंने उसे एक अटूट तोड़ दिया था।
हाँ क्यों नहीं बाबा जी, आप तो बहुत बड़े बिजनेस एडवाइजर जो हैं। और फिर उसके बाद तूने सुकेश को उसी की भतीजी के साथ सोने के लिए कहा।
मजबूरी थी, मजबूरी। सुकेश गुप्ता और उसके परिवार ने सात साल तक संपन्नता और सफलता के साल देखे, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे उस तंत्र साधना की शक्ति कम होने लगी और एक ऐसा समय आया कि व्यापारिक घाटा फिर से बढ़ने लगा, परिवार में मनमुटाव और अंतरकलह बढ़ने लगा। और ऐसे हालात में मुझे दूसरी तंत्र साधना का प्रयोग करना बहुत ही जरूरी था।
अरे ढोंगी, तो ये ये क्रिया थी तेरी?
मैंने सुकेश गुप्ता को सिर्फ सलाह दी थी, उस सलाह को मानना या न मानना उनका निर्णय था, मेरा नहीं।
तेरी सलाह की वजह से सात लोगों की जान चली गई है। पाठक, इसको यही लॉकअप में सड़ने दो।
सर केस बहुत सिंपल है, एस वालों को पकड़ते हैं, साहिल, श्वेता, समीर और सुमित।
पाठक, मोटिव तो सबके पास है। किसी फैमिली में अगर किसी लड़की के साथ उसके चाचा चाची ने गलत किया है, इतनी घटिया हरकत की है, तो क्या लड़की के माँ बाप का मन नहीं करता होगा मर्डर करने के लिए?
Right sir. और सर जब आप नैना जी के साथ थे तो समीर ने मुझे बताया था कि उसको बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस हो गया था, क्योंकि वो डील सुकेश के मरने के बाद नल और वॉइड हो जाती है। वो सुकेश को नहीं मार सकता सर।
क्या बात है पाठक, तुम्हारी तो प्रॉपर ऑयलिंग हो रही है।
आपसे सीख रहे हैं सर। सर पूरी की पूरी फैमिली खत्म हो जाती है, लेकिन ये श्वेता कैसे बच जाती है?
हम्म पाठक, ये भी एक एंगल तो हो ही सकता है।
Yes sir. और सर ये पिच्चू को क्या मिलने वाला था, इसका क्या मोटिव हो सकता है?
पिच्चू का भी कोई मैथ्स होगा, बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा।
मूर्ति कहीं और छुपानी पड़ेगी। हाँ।
मुझे मुझे वहां जाना ही नहीं चाहिए था। मेरी मेरी गलती है सब।
पिच्छू, मेरा एक काम करेगा?
हाँ।
तुम्हें ही सब कुछ करना है। हिम्मत कभी मत हारना और जब भी किसी दुविधा में पड़ो अपने मन में झांकना। तुम्हारे मन की आवाज ही मेरी आवाज होगी।
चौबीस घंटे भी नहीं रख पाई पुलिस कस्टडी में संकटा को। क्या राज छुपा है इस पुरानी हवेली का?
बताइए बाबा जी, आपका क्या कहना है?
बहुत सारे गहरे राज हैं इस परिवार में। अब जहां राज होंगे वहां दुश्मन तो होंगे। बस किसी दुश्मन ने मार दिया। मैं दुश्मन नहीं हूं, मैं तो मात्र इन्हें शांति का मार्ग दिखा रहा था। लेकिन हाँ, सुकेश गुप्ता और उसका परिवार बहुत बड़े लालची है, बहुत ज्यादा।
पता नहीं किसकी बुरी नजर लग गई है मेरे हंसते खेलते परिवार को।
ये क्या है पापा?
ऐसे क्यों देख रही हो? बस इतना समझ लो, जो कुछ भी हो रहा है ना वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी भलाई के लिए हो रहा है। नैना, याद है ना माँ क्या कहती थी? माँ हमेशा यही कहती थी कि घर की बातें घर से बाहर नहीं जानी चाहिए। बेटा, इस बात का ख्याल रखना है तुम्हें।
पापा, आपने बहुत कुछ किया है हम सबके लिए, लेकिन अब बस बहुत हो गया। अब मेरी बारी है। मैं आपको और अपनी फैमिली को और दुख झेलने नहीं दे सकती। I love you पापा।
पाठक जी, पिच्छू ही तो घर का बिच्छू नहीं है।
शक्ल से तो नहीं लगता सर।
शक्ल पे मत जाओ पाठक जी। ये चोट कैसे लगी?
साहब, वो चाय बनाते हुए गरम चाय गिर गई थी।
मुकेश जी, क्या आपको पता है कि आपका जो तांत्रिक बाबा है वो बड़ा जादूगर टाइप का और ज्ञानी टाइप का इंसान है? उसने तो बिना केस सॉल्व किए ही बता दिया कातिल का नाम और असली पता। मैं तो सोच रहा हूँ कि पाठक की जगह उसको रख लूं।
सर प्लीज मुझे बताइए कि मेरे मासूम बच्चों को किसने मारा?
वो क्या है ना कि जो कानून है ना वो बातों से ज्यादा सबूतों पर विश्वास करता है। एक बार ठोस सबूत मिल गया ना, घसीटते हुए ले आएंगे। और वैसे भी खूनी तो कोई भी हो सकता है, तुम भी हो सकते हो, मुकेश जी भी हो सकते हैं, रीमा जी भी हो सकते हैं और नैना जी आप भी हो सकते हैं।
बाथरूम कहाँ है?
अरे श्वेता जी, तो उस रात आप घर पर नहीं थी, फिर कहाँ थी?
कौन मानेगा मेरी बात कि मैं कहाँ थी?
सर, श्वेता श्वेता उस रात मेरे साथ थी।
तुम्हारे हाथ तो सच में जले हुए हैं। Sorry sorry. अच्छा, अब ये बता कि उस रात को हुआ क्या था?
बत, बता बता दो सर, बता दो।
साहब, उस रात उन सात लोगों के साथ एक औरत भी थी और मैंने कमरे से किसी आदमी की आवाज भी सुनी थी।
कौन था?
दे, देख नहीं पाया था।
कोई तो ऐसा गवाह, कोई सबूत जिससे साबित हो सके कि आप लोग सच बोल रहे हैं। मेरा मतलब आपका कोई दोस्त, सगा संबंधी।
मैं रात दो बजे तक श्वेता के साथ थी और उसके बाद सुबह तक अपने रूम में।
पाठक मैडम का सही है, टाइम पे आती, टाइम पे जाती।
सही है,
पर मैडम आप उस रात कहाँ थी आप?
कोई नहीं मानेगा मेरी ये बात। उस रात मैं स्टूपिड सुमित के साथ थी।
क्या हुआ? सीन शुरू होने से पहले ही खत्म। दिल टूट गया क्या? ओ हेलो ब्यूटीफुल। Ah, hi cute.
ये अपनी बकवास बंद कर।
तेरे मुंह से तो गालियां भी कितनी अच्छी लगती है। एक बात बता, हम्म, तेरे सारे राज तेरे परिवार वालों को बता दूंगा, क्या होगा ना, उससे मेरा सपना पूरा हो जाएगा और मेरे दिल को भी सुकून मिलेगा। कर दूंगा?
I will kill you bastard.
मारना।
पागल है क्या? तू और तेरे परिवार वाले सारे हरामी हैं। मेरी और नैना के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग करवाई थी ना। I kill you bastard. छोड़ूंगा नहीं किसी को, सबको मार दूंगा तुम्हें। पागल है क्या?
भाग गया था चूतिया। उस दिन भी वो चोरी से घुस गया था घर में। अक्सर जैसे लड़कियों के कपड़े पहन के वो नैना से मिलने आया करता था। उसी ने किया ये सब कुछ।
अरे पाठक जी, लड़के के पैरों में बैंडेज लगा हुआ है और आपने अभी तक बैठने के लिए नहीं बोला।
जी सर। Sorry sir.
Sir कुछ नहीं किया सर मैंने, मुझे क्यों बुलाया सर यहाँ पे सर?
करने के लिए नहीं बुलाया तुझे, पूछताछ के लिए बुलाया। और ये बता, ये तुझे ये लौंडियों के कपड़े पहनने का बड़ा शौक है क्या?
नहीं सर, सर वो सर वो श्वेता श्वेता फंसा रही है सर मुझे नैना के लिए सर।
भाड़ में जाए ये सब, मुझे फर्क नहीं पड़ता। बकने देने जो बकरे हैं। मैं तुम्हारे साथ हूँ हमेशा। चलो भाग चलते हैं। इन सबके बस की नहीं है हमें समझे। मैं स्ट्रेट नहीं हूँ, थोड़ी डिफरेंट हूँ।
मेरी फैमिली कभी नहीं समझेगी लेस्बियन होने का मतलब क्या होता है।
एक तुम्हें मुझे समझती हो Naina. I really love you. I know, I know that you also love me. Tell me you love me ना।
I love you Shweta, पर ऐसे नहीं।
तो कैसे?
तू मेरी फैमिली की वजह से मुझसे दूर जा रही है ना। इस सारी प्रॉब्लम की जड़ मेरी फैमिली है।
सर वो लड़की साइको है सर, सर वो नैना से प्यार करती है सर। उसने मेरे और नैना के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग करवाई थी सर। वो सबसे बड़ा खतरा है अपने परिवार में सर। उसने वीडियो बनाई थी सर हमारी और उसने पूरे परिवार को दिखाई थी सर। मैंने कुछ नहीं किया सर, हो सकता है उसने ही किया हो सर।
कोई देख लेगा।
कोई देख लेगा तो देखना तो। I am with my lucky charm.
Ranveer मेरी हाँ रणवीर रणवीर मेरे को रणवीर मेरी बात तो समझ यार, मैंने कुछ गलत नहीं किया। आंटी मैंने कुछ नहीं किया प्लीज।
वो तो श्वेता ने ये वीडियो टाइम पे भेज दिया, नहीं तो तुम तो हमारे विश्वास के साथ खेलते रहते।
साहिल, अब तो इस हरामजादे से दोस्ती तोड़ दे।
तो साहिल तुम्हारा दोस्त है?
हाँ सर, सातवीं क्लास से हम हम साथ पढ़ रहे हैं सर, बचपन के दोस्त हैं सर। मैं उसके घर जाता था सर, वहीं नैना मिली और और हमें प्यार हो गया सर।
तो केस से मार खाने के बाद भी तो सुधरा नहीं, दुपट्टा ओढ़ के नैना से मिलने पहुंच गए। सुकेश की फैमिली के सात लोगों के अलावा तुझे वहां जाते हुए किसी ने देखा था? बदला लेने के लिए मार दिया उन लोगों को?
मैंने नहीं नहीं सर, मैं तो खुद अपनी जान बचा के भाग रहा था सर, खिड़की से कूदा और सर, ये, ये स्टैंड तभी तो आया सर। जैसे मैं विंडो से कूदा ना तो मेरे पैर में बहुत जोर से दर्द हुआ, मुझे लगा कि मुझे लगा कि मेरा पैर टूट गया, फ्रैक्चर हो गया सर। तभी मैंने अपने दोस्त साहिल को फोन किया, वो मुझे तुरंत हॉस्पिटल ले गया सर।
पिच्चू ने एक औरत को देखा था और आदमी की आवाज सुनी थी। वो ये सुमित भी तो हो सकता है।
हम्म, शायद पाठक।
नहीं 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 सर, मैं नहीं था सर, कोई औरत वौरत किसी आत्मा का चक्कर नहीं है। मुझे तो लगता है ये ये इस, इस, इस फैमिली का सेटअप है सर। हाँ
तुझे कैसे पता कि आत्मा है और ये आत्मा का क्या नया सीन है बे?
सर, साहिल तो अपने बच्चों की डेथ से बहुत ज्यादा सैड था, तो ज्यादा पी ली थी, फिर उसने नशे में मुझे सब बक दिया।
All okay? Set.
Bro, I understand your pain. जो हुआ तेरे साथ गलत हुआ, पर कब तक ऐसे रहेगा? Come on, share your pain with me. बता,
यार तो मैं भी करना चाहता हूँ, पर एक बात तुझे नहीं बता सकता। दादी अम्मा को प्रॉमिस किया है ना,
कैसा प्रॉमिस?
तो किसी को नहीं बताएगा।
हाँ,
ये अंकल में दादी अम्मा की आत्मा आती है,
वो
फिर वो दादी अम्मा की तरह बातें करने लग जाते।
मजाक कर रहा है।
सच बोल रहा हूँ।
अरे यार तुम मुझे फिर से कंफ्यूज कर रहे हो।
नहीं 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 सर, मैं कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ सर। सर सब सब कंफ्यूज ही है सर। कोई औरत, कोई आत्मा, कुछ नहीं है सर। हाँ, एक औरत है जिसकी जिसकी आवाज आती है सर। मुकेश अंकल उसको टेप रिकॉर्डर में सुनते हैं सर और फिर उसे याद करते हैं। हाँ
तुम्हारे मन की आवाज ही मेरी आवाज होगी।
तुम्हारे मन की आवाज ही मेरी आवाज होगी।
याद रहे, तुम्हारे साथ मेरा साथ हमेशा रहेगा,
याद रहे, तुम्हारे साथ मेरा साथ हमेशा रहेगा,
पर इस घर की बात कभी बाहर नहीं जानी चाहिए।
पर इस घर की बात कभी बाहर नहीं जानी चाहिए।
हिम्मत रखना,
हिम्मत रखना।
सर, उस रात जब मैं नैना से मिलने गया था तब भी उसी औरत की आवाज आई थी मुझे सर।
इस घर की कोई बात बाहर नहीं जानी चाहिए।
सर, वही कैसेट वाली औरत।
हाँ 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 सर, वही वही कैसेट वाली औरत सर। तकरीबन दो बज रहे होंगे। मैं श्वेता से बचने के लिए खिड़की से कूदा और वहां पे ऑलरेडी घर पे बहुत शोर था। मुझे लगा कहीं मुझे कहीं मुझे कोई देख ना ले, तो इस डर से मैं भाग गया सर। मैं मैं वहां से भाग गया सर।
नैना श्वेता के साथ दो बजे तक थी, उसके बाद नैना अपने पेरेंट्स के पास चली गई। ढाई बजे सुमित भी वहां से भाग गया।
पोस्टमार्टम के हिसाब से मौत का समय लगभग चार बजकर तीस मिनट है, तो सर इस हिसाब से तो तीनों ये क्लियर हुए।
तीनों नहीं पाठक, दोनों। सवाल ये है कि कैसेट का जो नया नाटक हुआ है ये समझ में नहीं आ रहा है पाठक।
अरे इंस्पेक्टर साहब रुकिए, आज के टाइम पे ऑडियो कैसेट्स कौन रखता है?
अबे ओ छचुंदर, हटता ही नहीं हटता।
अरे क्या हो रहा है यहाँ पर? ये सब कुछ हो क्या रहा है?
They are saying घर में कोई ऑडियो कैसेट्स है जिसमें दादी की वॉइस रिकॉर्डिंग।
घर के राज भी रसोई में रखे खाने की तरह तब तक ही छिपे रहते हैं जब तक उस रसोई के खाने की खुशबू बाहर ना आ जाए। और एक बार खुशबू बाहर आई तो गली के सारे लोग चील कौवे की तरह दावत लेने के लिए आ जाते हैं।
इंस्पेक्टर साहब, ये ऑडियो कैसेट्स मेरी माँ की आखिरी निशानी, प्लीज इसे मत ले जाइए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ।
मुकेश जी, आपकी माँ की निशानी का तो पता नहीं, लेकिन मैं आपकी माँ की आवाज जरूर लेकर जा रहा हूँ।
हवेली में कुछ बुरी चीजें हो रही है, उसे रोकना होगा, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। मेरी बात को कभी भूलना मत। तुम्हारे मन की आवाज ही मेरी आवाज होगी। याद रहे, तुम्हारे साथ मेरा साथ हमेशा रहेगा, पर इस घर की बात कभी बाहर नहीं जानी चाहिए। हिम्मत रखना। हवेली में कुछ बुरी चीजें हो रही है, उसे रोकना होगा, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। मेरी बात को कभी भूलना मत। हवेली में कुछ बुरी चीजें हो रही है, उसे रोकना होगा, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। मेरी बात को कभी भूलना मत। हवेली में कुछ बुरी चीजें हो रही है, उसे रोकना होगा, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। हवेली में कुछ बुरी चीजें हो रही है।
सर, इन कैसेट्स में कोई सीक्रेट ही नहीं है, सारी मेहनत बेकार हो गई।
पाठक जी, वो मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है। मुझे लगता है कि मुकेश जी इस कैसेट की मदद से अपनी माँ की आत्मा की एक्टिंग कर रहे हैं। जब ये कैसेट ही नहीं रहेगी तो एक्टिंग कैसे होगी?
I know I know कि आपने दादी की टेप्स यूज करके सुकेश चाचू और उनके पूरे परिवार को खत्म कर दिया, और मैं जानती हूँ कि ये सब आपने मेरे लिए किया है। लेकिन अब बस करिए पापा, अब आप कुछ और नहीं करेंगे, प्लीज अब बस करिए।
कैसी बातें कर रही हो नैना? तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? कैसे होली की सुबह सुबह हम रंग से बचने के लिए मंदिर में जाके छिप जाया करते थे।
दादी, ये तो आपका और मेरा सीक्रेट था, ये बात किसी को भी नहीं पता।
मैं नहीं आती तो मेरा ये परिवार, मेरा ये घर तबाह हो जाता।
लेकिन दादी, आपको अभी क्यों आना पड़ा? और ये जो घर में ट्रेजेडी हुई वो?
चौदह साल पहले इस विनाश की कहानी का पता चला था।
ये मेरे गहने चोरी करके कहाँ लेकर जा रहा था? मुझे नहीं पता तू आजकल कैसे लोगों के साथ उठता बैठता है।
माँ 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 माँ, इसे एक मौका दो माँ।
बोल।
सुकेश, माँ को बोल जल्दी से सॉरी, तू ऐसा नहीं करेगा।
सॉरी माँ।
सॉरी बोल के भी फिर से यही करेगा ये सब। जुए की लत लग गई है इसे, किसी भी कीमत पर अमीर बनना चाहता है ये।
मेरे और उसके पापा के लाख मना करने के बावजूद भी सुकेश ने हमारी एक नहीं सुनी। वो हमारे हाथों से निकलता जा रहा था। और उस रात और उस रात हमें पता चला कि उसे लत लग गई थी, जुए की नहीं, काले जादू की लत। दरअसल वो सुकेश नहीं, कोई और था। सबको बुला लो, वक्त आ गया है इस परिवार के काले रहस्य के बारे में सबको पता होना चाहिए। घर की बात घर से बाहर नहीं जानी चाहिए। बंद मुट्ठी लाख की, खुल गई तो खाक की। कहाँ जा रहे हो बिच्छू? इधर आओ।
क्या बताया पुलिस को? बोल!
मैंने बस इत, इतना ही बताया कि उस रात क्रिया के समय कमरे में सात लोग नहीं आठ लोग थे और उसमें से एक एक औरत भी थी।
वो थी नहीं, था।
था? था मतलब क्या कोई आदमी था वहां?
मुकेश, मुकेश,
पापा, पापा आप ठीक तो है ना?
मुझे कुछ नहीं हुआ। तुम लोग मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो?
आपको कुछ भी याद नहीं है?
मुझे कुछ भी याद नहीं है। क्यों?
नहीं, कुछ नहीं पापा।
यार बड़े पापा तो सब कुछ भूल जाते हैं।
लेकिन दादी बोल रही थी कि उन्होंने उस रात किसी आदमी को देखा था। कौन हो सकता है?
पिच्चू कह रहा था उसने उस रात किसी लेडी को देखा था।
पिच्चू? ये पिच्चू कहाँ है?
साहब साहब मुझे बचा लीजिए साहब, साहब मैं मरना नहीं चाहता साहब।
तुम्हारी तो फटी पड़ी है, एकदम भूत जैसी शक्ल बना रखी है।
मुझे मुझे वचन दीजिए साहब कि आप मुझे बचा लेंगे।
हाँ हाँ वचन दिया, बचा लेंगे। अब बोल।
उस उस हवेली में आत्मा है साहब, दा, दादी की आत्मा। पहले मुझे लगा था कि वो आत्मा सच में आई थी, लेकिन सब गोलमोल हो गया साहब। बड़े साहब कैसेट की मदद से दादी के वश में होने का नाटक कर रहे हैं।
ये हो ही नहीं सकता, सारी कैसेट पुलिस स्टेशन में पड़ी हुई हैं।
सब वही तो साहब कैसेट से आए, लेकिन अभी अभी वो आत्मा बड़े साहब के अंदर आई थी साहब। वो मुझे वो मुझे मार डालेगी साहब। साहब सात बहनों का साहब एक भाई हूँ। मे, मेरी माँ का क्या होगा साहब अगर मैं मर गया तो?
जिंदा रहा तो?
साहब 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 मैं सब कुछ करूंगा साहब, सब बताऊंगा साहब, साहब मुझे बचा लो साहब।
एक तू ईमानदारी से हमारा साथ दे, हवेली की सारी इंफॉर्मेशन पाठक को दे, मैं तुझे कुछ नहीं होने दूंगा।
साहब साहब मैं उस, मैं उस हवेली में नहीं जाऊंगा साहब। साहब
हवेली में नहीं जाएगा तो कहाँ जाएगा पिच्छू? लॉकअप में जाएगा? पाठक इसको।
नहीं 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 साहब, साहब लॉकअप लॉकअप में नहीं जाऊंगा साहब। साहब साहब मैं मैं, मैं हवेली में जाऊंगा साहब।
ठीक है जा।
सर, अगर हवेली में सच में आत्मा है तो?
अरे आत्मा आत्मा कुछ नहीं है पाठक, सब ड्रामा है। सुकेश के कमरे में जो आठवां व्यक्ति आया था वही पिच्चू बोल रहा है कि आत्मा है। बस एक बार वो आत्मा मुझे मिल जाए तो मेरी भी आत्मा तृप्त हो जाए। दिमाग का कर दिया है इस आत्मा ने। सीधा सीधा मुझे बता दीजिए कि सुकेश के कमरे में वो आठवां आदमी कौन था। मैं कह रहा हूँ ये फालतू के नाटक मेरे सामने नहीं चलेंगे, समझ में आ रहा है?
देखिए, नौटंकी आप कर रहे हैं, सावधान रहने की जरूरत आपको है। कभी भी आपकी वर्दी उतर सकती।
मेरी वर्दी की छोड़िए, अपनी चर्बी का ख्याल रखिए, समझ में आए?
सर, लगता है इससे कुछ मदद नहीं मिलेगी।
अरे मदद कैसे नहीं मिलेगी इसकी तो। फोन बच गया। हेलो
सर, न्यूज़ देखिए, मीडिया वालों का ना फिर से डांस शुरू हो गया है, आपके फोन पे भेजा है।
ठीक है।
मेरठ के गुप्ता फैमिली के मौत का रहस्य और गहराया। सात लोगों की मौत, सात खून से भरी कटोरियां, सात टूटी मालाएं। आखिर क्या राज है इन सात अंकों का? हमें अपने विश्वस्त सूत्रों से पता चला है कि इस हवेली पर किसी आत्मा का साया है। आत्मा है या हत्या? तो अभी अपना फोन उठाइए और हमें अपना राय भेजिए। हमारा नंबर है triple nine double three one nine.
सब बातें मीडिया तक कैसे पहुंची? काला जादू षड्यंत्र क्या बोल रहे हैं वो लोग? किसने लीक किया सब?
ट्रस्ट मी सर, मैंने कोई इंफॉर्मेशन लीक नहीं की है। मुझे तो खुद समझ में नहीं आ रहा है कि ये बात मीडिया तक पहुंची कैसे।
Good evening ma'am.
Good evening
Ma'am, हमारी वेब सीरीज ऑलरेडी मीडिया में छा चुकी है।
हिंदी हार्टलैंड की एंसेस्ट्रल हवेली जिसमें सब कुछ है,
लव, सेक्स, धोखा, आत्मा, सब कुछ है हमारी वेब सीरीज में।
और real life mystery drama, it will make a great desi story.
Sounds interesting.
Ma'am थोड़ा कॉस्टली अफेयर है, बट वर्ड ऑफ माउथ ना फायर जैसे फैलेगा मैम।
स्वीट। एक काम करिए, डिटेल्स भेज दीजिए और हाँ, साथ में सम वीडियोस भी एज सुन एज पॉसिबल। तब तक मैं ये स्टोरी न्यूयॉर्क की टीम के साथ शेयर कर लेती हूँ।
Thank you ma'am, thank you so much.
thank you ma'am,
Yes.
Money money money, honey will give us money money money.
Yes.
मम्मा, क्या आप जानती हो वो आदमी कौन था जिसके बारे में दादी बोल रही थी?
मैं कुछ नहीं जानती। मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है कि सुकेश भैया ये सब कैसे कर सकते हैं।
तुम लोग अपनी माँ को क्यों परेशान कर रही हो? उसे कुछ नहीं पता है। जाओ तुम लोग जाके आराम करो और माँ को भी आराम करने दो। जाओ। देखो, तुम ज्यादा घबराओ मत, मुझे कुछ नहीं होगा, सब अच्छा होगा।
मुकेश, ये जादू टोने बहुत ताकतवर होते हैं, हम कैसे फंस गए इस सब में?
अरे हम नहीं फंसे हैं भाई, और वैसे भी काला जादू आज तक मेरा क्या बिगाड़ पाया है बताओ? जो गलत करते थे वो चले गए, उन्हें उनके किए की सजा मिल चुकी है। घबराओ मत।
अब तो मीडिया वाले भी आपकी बातें करने लगे हैं, काला जादू, षड्यंत्र, न जाने कौन कौन सी बातें। और बाबा जी, अब आपको जेल में डालने के लिए मुझे बिल्कुल भी तकलीफ लेनी नहीं पड़ेगी। बढ़िया जेल में जाइएगा, अपने साथियों के साथ काला जादू काला जादू खेलिएगा, है कि नहीं? क्यों पाठक?
Yes sir.
मैंने कुछ किया ही नहीं है, आपकी धमकी बेकार है।
आपके काले जादू की तरह सीधे सीधे बताइए कि वो आठवां व्यक्ति कौन था।
लीला, लीला, लीला।
तुम्ही ने ये सब कुछ किया है सोहनलाल। मेरी इस हवेली में काले जादू की शुरुआत भी तुम्ही ने की है।
बुरी आदतें कम थी तुझमें, जब काला जादू करना भी शुरू कर दिया।
अरे लीला, अब छोड़ भी दो उसे। अरे तीन बच्चों का बाप बन चुका है वो। आ, तुम दोनों अंदर जाओ। लीला, मैं समझाऊंगा सुकेश को, अब वो नहीं जाएगा तांत्रिक संकटा के पास। हम्म?
रुकिए, तांत्रिक संकटा के पास सुकेश नहीं जाता है। तांत्रिक के पास आप जाते हैं।
अरे लीला, ये तो सब मैं अपनी हवेली के लिए कर रहा हूं, ताकि हमारे पास बहुत दौलत रहे, पैसा रहे, इसलिए।
नहीं चाहिए ऐसी दौलत, नहीं चाहिए ऐसा पैसा। अगर आपको काला जादू करना है तो निकल जाइए यहां से।
लीला, लीला शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा। क्या कह रही थी तू? अच्छा, अब तो तुम कह भी नहीं पाओगी। <laughs> तो सुनो, इस हवेली में काला जादू रहेगा हमेशा, काला जादू हमेशा रहेगा। लीला, अपने हाथों से मारा था मैंने तुझे, लेकिन इस हवेली के लालच ने तुझे मरने नहीं दिया। तुझे उस कमरे में संकटा के मंत्रों से बांध के रखवाया, तू वहां से भी निकल गई। मगर अब
सोहनलाल, तुम्हारे जीवन में बहुत सारी बाधाएं तुम्हारे पत्नी की आत्मा के कारण आ रहे हैं। ले जाकर इस ताले को उसके कमरे के बाहर लगा दो ताकि उसकी आत्मा बंधक बनी रहे।
मैं मरने के बाद भी इस हवेली को छोड़कर नहीं गई सोहनलाल, अपने परिवार की रक्षा के लिए। मेरे होते हुए तुम्हारे अमंगल नापाक इरादे कभी कामयाब नहीं होंगे सोहनलाल, कभी कामयाब नहीं होंगे।
अब मैं बिल्कुल भी आपकी कोई फालतू की बकवास नहीं सुनूंगा। सीधा सीधा मुझे बताइए कि उस रात वो आठवां व्यक्ति कौन था?
वो सोहनलाल था।
सोहनलाल, मुकेश का बाप।
हाँ,
लेकिन उसको मरे हुए तो सात साल हो गए हैं सर।
और मरे हुए लोग वापस नहीं आते हैं बाबा जी। अब आप बस जेल में जाइए।
मुझे तुम लोगों से एक इंपॉर्टेंट बात करनी है। जो हुआ और जो हो रहा है मैं उससे डरता नहीं हूं।
पापा आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं?
गुनहगार हूं तुम्हारा मैं।
आप ऐसा मत बोलिए प्लीज।
जो हो गया अब उसे सुधारने का समय आ गया है नैना, और उसके लिए जरूरी है कि हमें जिंदगी के साथ आगे बढ़ना होगा, और उसके लिए नैना की शादी सुमित से करनी होगी जल्द से जल्द।
लेकिन अभी अभी तो हमारे घर में इतना बड़ा हादसा हुआ है मुकेश, लोग क्या कहेंगे?
अरे सबसे पहले अपने फैमिली के बारे में सोचो, अपने बच्चों के बारे में सोचो। हम लोगों को खुश नहीं कर सकते हैं रीमा। नैना, तुम सुमित से प्यार करती हो?
हाँ पापा करती हूँ, लेकिन इतनी जल्दी ये सब?
नैना, इस हवेली के ऊपर काले जादू का साया मंडरा रहा है और मैं तुम्हें उससे बचाना चाहता हूं, जिसके लिए जरूरी है कि सुमित से तुम्हारी शादी जल्द से जल्द करनी होगी ताकि तुम नए सिरे से अपनी जिंदगी शुरू कर सको।
नहीं पापा, मैं आपको और अपनी फैमिली को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी।
कौन सा सात समंदर पार जा रही है तू? बगल के घर में ही तो जा रही है। मैंने सुमित के पेरेंट्स से बात कर ली है, उनका भी यही मानना है कि इन सारी चीजों में तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मैं हूं ना, सब कुछ ठीक कर, ठीक है? चल, ज्यादा मत टेंशन ले।
मैंने आपसे कहा ना इंस्पेक्टर साहब, वो सोहनलाल ही था, नंबर एक का लालची और जिद्दी इंसान। बहुत साल पहले वो मेरे पास काला जादू सीखने आया करता था। ये ये जो आप मेरे पीछे तंत्र मूर्ति देख रहे हैं ना, इसी के माध्यम से मैंने उसे काला जादू सिखाया था और इसी तंत्र मूर्ति का मैंने एक रूप उसे सौंपा था सिद्ध करके। इसी तंत्र मूर्ति की मैंने कई रूप सिद्ध करके कई लोगों को सौंपी है, उसमें से एक सोहनलाल के पास। उस सिद्ध तंत्र मूर्ति की शक्तियों के कारण सोहनलाल की तांत्रिक शक्तियां दिन प्रतिदिन बढ़ती ही गई। उस तंत्र मूर्ति में काला जादू की अनंत असीमित शक्तियां हैं। वह तंत्र मूर्ति सोहनलाल के तांत्रिक सिद्धियों का आधार है। जब तक वो तंत्र मूर्ति उस हवेली में है तब तक ये मौत का खेल चलता रहेगा, क्योंकि ये काली शक्तियां जिंदगी भर ही नहीं, मरने के बाद भी आत्मा को अपने वश में रखती।
फिर सोहनलाल को मुक्ति कब मिलेगी?
वही जो मैंने कहा कि जब तक वो तंत्र मूर्ति नहीं टूटेगी तब तक न सोहनलाल की आत्मा को शांति मिलेगी और न तब तक वो हवेली काली परछाई के शक्ति से मुक्त होगी।
नारियल दीजिए प्लीज। <laughs>
लो बेटा शगुन।
बड़ी माँ, ये सब कुछ ज्यादा जल्दी नहीं हो रहा है?
जल्दी नहीं बेटा, बहुत देर हो गई। दरअसल हम सुमित और नैना के रिश्ते को समझ ही नहीं पाए।
मैं तो सालों से सोच रही थी नैना कब मेरे घर की बहू बनकर आएगी।
So beautiful. Baby, I need your help.
एक लड़की को बेडरूम में बुलाना, वो भी अकेले, इसको कब से हेल्प कहने लगे? हाँ, ये स्टॉप it dude. Mansion में बहुत सारे लोग हैं। Let's go out.
जो करना है वो यहीं करना है। I need your help यार।
हाँ, बट
नॉटी होंगे तभी तो।
तभी तो तभी तो what what?
Babes, जो कुछ भी करना है यही करना पड़ेगा, तभी दादी माँ अपसेट होएगी, तभी मुकेश अंकल को पोजेस करेगी।
अरे लेकिन तुमको दादी के सोल से मिलना ही क्यों है? Don't be creepy.
Babes, मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी वाइफ नम्रता और मेरे दोनों बच्चों ने उस रात बुआ जी और फूफा जी के साथ अपनी जान क्यों दे दी।
Oh,
I am so sorry for your loss.
बस एक बार दादी अम्मा आ जाए और मुझे सब कुछ बता दे, मैं वीडियो शूट ले लूं प्लीज।
हेल्प का तो पता नहीं, लेकिन तुमको सेक्स चाहिए ये पता चल गया है।
I love you.
I have lost everything.
ये मूर्ति यहाँ?
धीरे बोलिए दीदी, ये वही शक्तिशाली मूर्ति है। इसे जो भी सिद्ध कर लेता है या इसे जो भी खुश कर देता है, ये उसकी सारी इच्छाएं पूरी करती है। दीदी जो चाहोगी वो मिलेगा, नैना भी।
क्या होगा? All okay?
Video बनाने के लिए वियर्डेस्ट आइडिया ट्राई किया, बट it failed.
कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल बन जाएगी।
ए पिच्चू, इस लड़की को यहाँ क्यों ले आया?
बाबा मैं नहीं लेकर आया हूँ बाबा, वो ये दीदी मुझे यहाँ लेकर आई है। बाबा मुझे तो ये भी नहीं पता कि ये दादी मुझे पहले मारेगी या दीदी।
ए लड़की, भाग जा यहाँ से। तेरे परिवार के कारण मेरे तपो स्थान पर अब पुलिस आने लगी है।
अगर मैं एक लेटर लिखकर सुसाइड कर लूं कि तांत्रिक बाबा ने मुझे मिसगाइड किया तो क्या होगा आपका?
पिच्चू बाहर जा। ए लड़की बैठ। ये काला जादू, तू अपनी इच्छा से यहां आ तो सकती, लेकिन वापस नहीं जा सकती, क्योंकि ये काली शक्तियां हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगी।
क्या तू तैयार है?
हाँ तांत्रिक बाबा जी।
बोल, तेरी इच्छा क्या है?
नैना चाहिए बाबा जी, नैना।
समधी जी अब जल्दी से शादी की डेट फिक्स कर लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं, कर लेंगे।
बिच्छू कहाँ गया था?
भा, भाभी मैं वो मैं
छोड़ आया।
हम्म। मेरी हवेली को बर्बाद करने वाले को मैं छोड़ूंगी नहीं, जान से मार दूंगी। बता तंत्र मूर्ति कहाँ है? बता, बता।
मुकेश, मुकेश,
बता क्या चाहिए तुझे, बोल।
मैं यही तो चाहती हूँ, मेरा मनचाहा लाइफ पार्टनर मुझे मिल जाए, जो मेरा हमेशा रहे। मैं नैना चाहती हूँ।
ऐ लड़की, इस तंत्र मूर्ति को तू ध्यान से देख। ये जागृत शक्ति है, यहाँ सबकी मनोकामना पूर्ण होती है। तुझे जो चीज चाहिए उस पर अपने चित्त को एकाग्र करके ध्यान अवस्था में बैठ जा।
कहाँ छुपा के रखा है उस तंत्र मूर्ति को? बता, कहाँ छुपा के रखा है उस?
ब्रो, सेक्स और एडवेंचर महंगा भी पड़ सकता था।
रिस्की तो था, लेकिन मेरे लिए कुछ जान लेना बहुत जरूरी था।
क्या?
नथिंग। Chill, cheers.
Cheers.
आज से हम विनर्स हैं।
<laughs> यार राइट। वैसे तो मैं शादी नैना और उसकी प्रॉपर्टी के लिए कर रहा था। My lady luck, रोका करते ही मेरी किस्मत बदल गई। सीरियसली क्या कड़क माल मिला है यार। हा? इंटरनेशनल मार्केट में ना इसकी करोड़ों की कीमत है। करोड़पति बन गया है तू अब।
सबके घोड़े खोल देने वाली मूवी बनेगी ये।
यार राइट।
यस, मैं यही तो चाहती हूँ, नैना मेरी हो जाए, ये सब रियल हो जाए, रियल।
ऐ लड़की, अपना हाथ आगे बढ़ा। अभी तूने जिन दृश्यों को देखा वो तेरे जीवन का केंद्र बिंदु है। यह सिक्का इस तंत्र मूर्ति की शक्ति का अंश है। अब तुम्हें तंत्र साधना ही करनी होगी। इस सिक्के को अपने मुंह में रखकर सोना होगा। अब यही तुम्हारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगा।
डरो मत,
डरने का मतलब ये तो नहीं है कि ऐसे बीच सफर में।
रोका हो चुका है हमारा, रोको मत।
कैसे हुआ ये सब? तुम ठीक तो?
फाइन।
थे कहाँ तुम लोग? नैना तू ठीक है?
लेकिन ये ठीक नहीं है। क्या छिपाया है तूने अपनी कलाई में? हम्म? बता, बता क्या है इसके अंदर?
छोड़िए, दर्द हो।
बता।
मुकेश, मुकेश उसका हाथ छोड़ दीजिए, उसे दर्द हो रहा है। हाथ छोड़ दीजिए मुकेश।
कितनी बदतमीज है तू बहू, अपनी सास से बात करने की तमीज भी नहीं है। हाँ, दिखा क्या छिपाया है?
सोने का सिक्का।
आखिर ऐसा क्या है इस सिक्के में?
बोलिए दादी, ऐसा क्या है इस सिक्के में?
यही वो सिक्का है जो तंत्र मूर्ति से जुड़ा हुआ है। यही वो काली शक्ति है जिसकी वजह से हमारा परिवार बर्बाद हो रहा है। और ऐसा ही एक सिक्का तुम्हारे दादाजी के मुंह में मिला था, जिससे उनकी मौत हुई थी। और उसी सिक्के से सुकेश ने अंगूठी बनवाकर पहनी थी। ये काले जादू का सिक्का काले जादू की तंत्र मूर्ति से जुड़ा हुआ है। ये बर्बाद कर देगा हमारे परिवार को, बर्बाद कर देगा।
संकटा ने तो सब कुछ बता दिया, अब आप क्या सोच रहे हैं?
संकटा के हिसाब से सोहनलाल मर चुका है, तो मरा हुआ सोहनलाल हवेली में क्या करने आया था?
सर, आत्मा कभी दिखाई नहीं देती।
लेकिन वो कहीं भी आ जा सकते हैं।
पाठक जी, अगर आत्मा दिखाई नहीं देती तो उसकी परछाई भी नहीं बनती होगी।
नहीं बनती होगी सर। मैंने कौन सा आत्मा में पी एच डी कर रखी है सर।
यही तो प्रॉब्लम है पाठक जी कि वो आठवां कोई इंसान था। पिच्चू ने उस आदमी की परछाई देखी थी। एक बार वो आदमी मिल जाए तो पता चल पाएगा कि सात मार्च को सुकेश की फैमिली के साथ क्या हुआ था।
ले आया तंत्र शक्ति मूर्ति।
जी, जी मैं तंत्र मूर्ति ले आया हूँ आपके लिए। ये, ये लीजिए।
कहाँ छुपा के रखा है उस तंत्र मूर्ति को? बता, कहाँ छुपा के रखा है उस? बोल बोल।
पहचानिए अंकल, घबराइए मत। अनबिलीवेबल ना,
ये क्या बकवास है? कहना क्या चाहते हो तुम?
दादी की आत्मा आपके अंदर आती है, ये राज सबको पता है, लेकिन किसी ने आपको बताया नहीं, तो सोचा मैं आपको बता देता हूँ। इस हवेली का राज इस हवेली तक नहीं रहेगा।
क्या चाहते हो?
क्या बिगाड़ा था मेरे छोटे बच्चों ने?
मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम क्या कह रहे हो।
Stop bullshitting, this is the proof. तुम्हारी माँ ने किया ना ये सब, तुम्हारी माँ का किया तुम और तुम्हारा परिवार भुगतेगा। मेरी फैमिली को दूर कर दिया, मैं इस फैमिली में कभी कोई खुशी नहीं आने दूंगा।
पापा प्लीज प्लीज आप पैनिक मत होइए।
नैना, मैं तुझ पे सबसे ज्यादा भरोसा करता हूँ। तू मुझे सच सच बता, क्या मेरे अंदर माँ की आत्मा?
हाँ ये सच है, लेकिन ये वीडियो किसने बनाई?
तो बेटा तुम लोगों ने मुझसे इतनी बड़ी बात क्यों छिपाई?
I am sorry, हम लोग आपको और डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे।
माँ हमेशा मुझसे कहती थी कि इस हवेली पे काले जादू का असर है, और मैं माँ की बात को वहम समझकर टाल देता था। और आज देखो, मेरी नासमझी की वजह से हमारा ये पूरा परिवार बर्बाद हो गया।
पापा, कल जब दादी आई थी तो वो श्वेता पे किसी सोने के सिक्के को लेकर बहुत नाराज हो रही थी।
सोने का सिक्का,
और दादी बोल रही थी कि उसी सोने के सिक्के को सुकेश चाचा ने अंगूठी बनाकर पहना था।
यानी कि पिताजी के काले जादू का असर सुकेश के साथ था। इस हवेली से हमें किसी भी तरह से काले जादू को खत्म करना होगा। श्वेता कहाँ? श्वेता, श्वेता!
मुकेश जी, आपके खिलाफ रिपोर्ट की गई है और आपको जरूरी पूछताछ के लिए हमारे साथ चलना होगा। मुकेश जी, मैं अभी आपसे बहुत प्यार से कह रहा हूँ, चुपचाप कोऑपरेट करिए और हमारे साथ चलिए।
अरे इंस्पेक्टर साहब, आप समझना क्यों नहीं चाहते? मुझे कुछ भी याद नहीं है, ट्रस्ट कीजिए मुझ पर। अरे मेरी माँ अब तक हमारे परिवार, हमारे हवेली की रक्षा करते आई है मेरे शरीर में प्रवेश होकर। अभी मैं आपके सामने बैठा हूं, वो कुछ नहीं कर पाएगी और मेरे पिताजी की आत्मा शक्तिशाली हो जाएगी। वो बहुत जल्द श्वेता के शरीर में प्रवेश करने वाला है और वो जैसे ही उसके शरीर में प्रवेश करेगा वो सब कुछ बर्बाद कर देंगे और हमारे पूरे फैमिली को तबाह कर देगी। आप समझिए मेरी बात।
ये आपकी सारी फालतू की बकवास ना इस कैमरे में रिकॉर्ड हो रही है। जैसे ही कोर्ट में जाएगी ना सब रिजेक्ट हो जाएगा और आपको सात लोगों को मारने के इल्जाम में जेल हो जाएगी। मुकेश जी, पुलिस वालों के हाथ लंबे सुने होंगे, लेकिन इतने लंबे भी नहीं होते कि वो आत्माओं को पकड़ लें।
अरे इंस्पेक्टर साहब, आप मेरी बात समझ क्यों नहीं रहे? अगर मैं नहीं गया तो बहुत बड़ा अनहोनी हो जाएगा, मेरी फैमिली तबाह हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। इंस्पेक्टर साहब, आपको पता नहीं है काला जादू कैसा होता है। अगर एक बार शुरू होता है ना तो खत्म होने का नाम नहीं लेता। मैंने एक्सपीरियंस किया इसलिए आपको बोल रहा हूँ। अरे इंस्पेक्टर साहब, मुझे जाने दीजिए, मत रोकिए मुझे इंस्पेक्टर साहब।
पापा को इंटेरोगेशन के लिए पुलिस स्टेशन ले गए। मुझे डर इस बात का है कि सुकेश चाचा के मर्डर के लिए उनको ना ब्लेम करें।
कुछ नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा, तुम परेशान मत हो।
माँ, पापा की कोई न्यूज़ आई पुलिस स्टेशन से?
यहाँ क्या कर रहे हो नैना? पहचानो मुझे नैना, मैं तुम्हारा दादा सोहनलाल। चल नैना, तुझे कुछ दिखाना है। चल चल।
छोड़ो। Shweta, Shweta please help me, please बचाओ मुझे।
मैं समझ चुकी हूँ तुम मेरी कभी नहीं हो सकती और मैं तुम्हें किसी और की होने नहीं दूंगी।
श्वेता, श्वेता ये तुम क्या कर रही हो? छोड़ो मुझे।
ये तंत्र मूर्ति जागृत है, इसमें वो ताकत है जो तेरी सारी इच्छाएं पूरी कर सकती है। सुकेश जानता नहीं था कि इस सिक्के में मेरी तंत्र विद्या का सारा निचोड़ है। उधर सुकेश ने इस सिक्के से बनाई अंगूठी पहनी और इधर मुझे एक और मौका मिला।
लेकिन आपने सुकेश चाचा और उसकी फैमिली को क्यों मारा?
ये सब तेरी दादी लीला का किया धरा है। उस रात
सुकू, चल बात करनी है।
तूने मुझसे झूठ बोला। तूने मुझसे कहा था कि तू काले जादू के पाप से हमेशा दूर रहेगा।
माँ, मैं सब छोड़ दूंगा।
तू भी अपने बाप पर गया है, अपने बाप की तरह झूठ बोलता है तू।
मेरा भरोसा करो, मैं मैं सच में सब छोड़ दूंगा।
तो ठीक है, उस काले जादू की मूर्ति को हवेली से दूर ले जाकर नष्ट कर दे। करेगा ना?
पर माँ, मैं किसी काले जादू की मूर्ति के बारे में नहीं जानता माँ, सच सच में नहीं जानता।
झूठा फरेबी! आज से मेरी हवेली में जादू टोना तंत्र मंत्र के लिए कोई जगह नहीं है, कोई जगह नहीं है।
आज ही हम कालजयी कनक क्रिया करेंगे। अनीता, वो वक्त आ गया है जब हम अपनी साधना से वो कभी न खत्म होने वाला सोने का घड़ा प्राप्त करेंगे। इसीलिए हमें वो तंत्र क्रिया आज ही करनी होगी। तुम जाकर सबसे कह दो, आज ही वो रात है।
तू रोकेगी मेरे बेटे को?
कालजयी कनक क्रिया आज पूरी होगी।
ना तुझे करने दिया था सोहनलाल, ना इसे करने दूंगी मैं। मेरी हवेली में काला जादू के लिए कोई जगह नहीं है। सोहनलाल, सुना तूने?
What? Fuck. Okay.
साहिल को भी बुला लो नम्रता।
साहिल अभी नहीं आ सकते, सुमित का एक्सीडेंट हुआ है और वो उन्हें लेके हॉस्पिटल गए हैं।
हम किसी का इंतजार नहीं करेंगे। तुम सब लोग मेरे इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुनकर उसे फॉलो करना। सिर्फ सात चम्मच खीर के, और अंतिम समय में ऐसा लग सकता है कि आसमान हिल रहा है, धरती कांप रही है, उस वक्त मंत्र का जाप बढ़ा देना। उस खीर में जहर जरूर है, लेकिन हम में से किसी को कुछ नहीं होगा। हम सबकी जान बचाने के लिए इस तंत्र क्रिया का सफल होना बहुत जरूरी है।
ये कितनी खतरनाक है। I am sorry, मैं अपने बच्चों को लेकर इस पूजा में नहीं बैठने वाली हूँ।
It is your decision Namrata, पर याद रहे, सोने से भरा घड़ा सिर्फ उसी को मिलेगा जो इस तंत्र क्रिया में बैठेगा।
मैं अपने बच्चों को लेकर क्रिया में जरूर बैठूंगी।
गलती कर रहा है सुकेश। तुझे मार्गदर्शक की जरूरत है। कालजयी कनक क्रिया अपने आप नहीं की जा सकती।
पापा, इस वक्त मैं एक मार्गदर्शक कहां से लाऊं?
मैं करवाऊंगा तेरी कालजयी कनक क्रिया।
पिच्छू, मेरा एक काम करेगा?
नो ह्रीं नो फट। ह्रीं नो फट। ह्रीं नो फट। ह्रीं नो फट। ह्रीं नो होम फट।
सोहनलाल रुक जाओ। सोहनलाल, तुमने जो पाप किए उसकी ये सजा ये परिवार अभी तक भुगत रहा है। मैं कहती हूँ रुक जाओ।
मुझे तू नहीं रोक सकती लीला। मेरी ताकत सात गुना हो गई है। आज मैं मेरे बेटे और उसके परिवार के साथ खड़ा हूँ।
सोहनलाल, मैं कहती हूँ रुक जाओ।
ह्रीं रोम होम फट।
सोहनलाल, सोहनलाल,
ह्रीं रोम होम फट। ह्रीं रोम होम फट। ह्रीं रोम होम फट। ह्रीं रोम रोम फट। ह्रीं रोम होम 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 फट।
सोहनलाल, सोहनलाल, भाग पीछू, भाग भाग।
तूने अच्छा नहीं किया लीला, अच्छा नहीं किया। ओम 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 फट। ओम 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 फट।
बकवास मत कर, फिर से नई स्टोरी सुना रहा है।
सर स्टोरी नहीं सुना रहा हूँ, हकीकत है ये। उस हवेली में कुछ कुछ अलग घट रहा है सर। वहां पे पहले मुकेश अंकल के अंदर नैना की दादी जी आती थी और अब रीमा आंटी नैना की दादाजी की तरह बोल रही है।
गांजा गांजा फूक के आया क्या तू? अरे हवेली में बहुत बड़ा गेम चल रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
सर आपको जो समझना है समझिए। Naina's life is in danger sir, please कुछ कीजिए सर।
पाठक जी, अब उस आत्मा से मिलने का वक्त आ गया है, चलिए।
सर बस एक रिक्वेस्ट है, हम मुकेश जी को भी साथ ले चलते हैं। मुझे पक्का विश्वास है कि उनका साथ हमारी हेल्प भी करेगा।
सुकेश के बाद तू श्वेता, तू मेरी इस विद्या को आगे बढ़ाएगी, इस हवेली पर राज करेगी तू राज। आज इस क्रिया में नैना की बलि चढ़ाने के बाद इसका सारा मंगल भाग्य तुझे मिल जाएगा। ह्रीं ओम ओम फट। ह्रीं ओम ओम फट। ह्रीं ओम ओम फट। ह्रीं ओम ओम फट।
रीमा रुक जाओ। बंद करो ये रीमा, बंद करो ये तमाशा।
ओम
नैना हमारी बेटी है, क्यों कर रही हो तुम ये सब कुछ?
भूल गई लीला, सुकेश भी मेरा सबसे काबिल बेटा था।
सुकेश ने जो गलती की उसे उसकी सजा मिली, लेकिन नैना ने कौन सी गलती की है, उसे क्यों सजा दे रही हो तुम?
ओम हट।
बंद करो ये सोहनलाल, बंद करो ये नाटक। मैं तुम्हारे मकसद में तुम्हें कामयाब होने नहीं दूंगी।
तू रोकेगी मुझे लीला, पहले कब रोक पाई थी जो आज रोकेगी।
तुम अपनी क्रिया पूरी करो।
इस हवेली की मुसीबत के जड़ तुम हो सोहन लाल। आज मैं इस जड़ को ही खत्म कर दूंगी, हमेशा के लिए, हमेशा के लिए।
ओम ओम फट, ह्रीं ओम ओम फट, ह्रीं ओम ओम ह्रीं ओम ओम। रुक जा लीला, रुक जा। अगर तूने इस मूर्ति को नष्ट कर दिया तो तुझे भी वापस जाना पड़ेगा।
इस मूर्ति के नष्ट होते ही इस हवेली से काले जादू का साया हमेशा के लिए चला जाएगा। मेरे रहने की जरूरत नहीं है सोहन लाल। मेरी हवेली आजाद हो गई, मेरी हवेली आजाद हो गई काले जादू के साए से।
I will kill you.
ये जो भी चीजें हैं जो आपसे करवाई जा रही थी, इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं। मुकेश जी, मैं आशा करता हूं कि दोबारा से आपके घर में ऐसी कोई समस्या ना हो।
Thank you inspector साहब।
और पाठक जी, एक कहावत कही थी ना मैंने आपसे,
कौन सी वाली सर?
शेर और बकरी वाली। शेर ने बकरी का शिकार कर लिया और आपने पूछा था ना कि संकटा को इतनी जल्दी क्यों छोड़ दिया।
जी सर।
अब टाइम आ गया कि संकटा को पकड़ा जाए। संकटा को लेकर आइए।
मेरी फैमिली के ऊपर श्राप है, मेरी फैमिली शापित है। एक एक करके मेरी फैमिली के सारे लोग गुजर गए। मैं नहीं चाहता हूं कि काले जादू का दुष्प्रभाव मेरी बेटी नैना और मेरी पत्नी रीमा पर पड़े। इसलिए इस शापित फैमिली के आखिरी अंश यानी मैं अपने आप को इस हवेली से बहुत दूर ले जा रहा हूं। प्लीज मुझे कोई ढूंढने की कोशिश नहीं कीजिएगा।